क्या चल रहा है दिनेश लाल यादो निरहुआ और पवन सिंग के बीच हम आपको कुछ ऐसी बाते बताने वाले हैं जिसे आप जाके डिरेक्ट शोशल मीडिया पे चेक कर सकते हैं और हम गलत साबित बिलकुर नहीं होंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और बताते हैं कि इस दोस्ती में दरार कहां से आई दिनेश लाल यादो निरहुआ और पवन सिंग को आपने लास्ट टाइम कब देखा लास्ट टाइम आपने पवन सिंग के बदे पर देखा होगा जी हाँ जहां ये दोनों काफी फन करते नजर आएं लेकिन उसके बाद इस पार्टी के तक्रीबन एक से दो दिन बाद ही इन दोनों ने एक दूसरे को सोशल मीडिया एकाउंट पर हर जगे से अनफॉलो कर दिया तब ही से ये सुबगाहर तो थी कि इन दोनों के बीच कुस्तो हुआ है पवन सिंग जो भ जहां बोचपूरी के कई स्टार उन ही प्रमोट करते हुए या यूं कहले कि उन गानों पर डांस करते हुए दिखे वैसे आमरपाली दुबे बोचपूरी के तक्रीबन हर एक स्टार के गानों पर रिल बनाती है खुद दिने स्टाल यादो ने रहुआ भी काफी वैसे बताया जा रहा है कि पवन के पार्टी के दौरान ही दिनिस लाल यादों ने रहुआ पवन सिंग के बीच किसी बात को लेकर हलकी कहा सुनी तो हुई थी लेकिन बाद में आमरपाली दूबे ने जैसे ही खेसारी लाल यादों के साथ फिल्म साइन की और लगातार खेसा पवन और दिनिस लाल यादों निरहुआ के दूरी की क्योंकि दिनिस लाल यादों निरहुआ और आमरपाली एक रिलेशन्शिप पे हैं और ऐसे में अगर पवन आमरपाली को कुछ कहेंगे तो दिनिस लाल यादों निरहुआ आमरपाली का बचाव तो करेंगे ही खेर ये फैंस की तरफ से ये बयान बाजी हो रही है कि दोनों भुजपुरिया इस्टार ही भुजपुरी के करता धरता रह गए हैं ऐसे में दिनेस लाल यादो निरहुआ जादा कुछ नहीं कर रहे हैं कहा जा रहा है कि ये भी एक बड़ी वज़य है इन दोनों के बीच के क्लैश की वैसे आपको ये भी बता दे कि दिनेस लाल यादो निरहुआ और आमरपाली दूबे का रिलेशन खेसारी के साथ बहुत अच्छा है उनके रिलेशन में कोई खराबी नहीं है लेकिन जो रिलेशन में खराबी आई है वो सिर्फ आई है तो पवन सिंग के साथ तो क्या कहना अच्छा है तो क्या इसके लिए आमरपाली का खेसारी के साथ फिल्म करना जिम्मेदार है दिनेस लाल यादो निरहुआ और पवन सिंग के भी बिगड़ते रिस्ते को लेकर या फिर पवन सिंग की बढ़ती लोक प्रियता और बढ़ता स्टार्डम हमारे कमेंड बॉक्स म की होटर मसाले दर गोशिप के लिए ने स्ब्सक्राइब करना बिल्कुल ना